फिल्म देखें और अक्टिंग सीखें थम्नेल पर यही टाइटल देखकर आपने क्लिक किया है मैं हमेशा कहता हूँ कि सीखना बहुत जरूरी मैंने हमेशा सीखने पर बहुत जोर दिया है और हमेशा वो नए-ने तरीके लाता रहता हूँ जिससे की आपको सीखने में आसानी है और यही सब बताने वाला हूँ आज के फिल्मी पंडे में अलो फ्रेंट्स वेल्कम टू फिल्मी पंडे जॉइन फॉम्स अकेडमी मैं हूँ आपका अपना विरेंद्रा ठोग और आप देख रहें बॉलिगूड का गूगल जॉइन फॉम्स यूट्यूब चैनल क्या यह पॉसिबल है कि कोई डॉक्टर बगेर मेडिकल की पढ़ाई किये हुए सरजिरी कर सके बेलकुल नहीं हो सकता क्या यह पॉसिबल है कि कोई एक बहुत बड़ा ब्रिज या सडग बना दे इंजिनियर बगेर इंजिनिंग की हुए, बिल्कुल नहीं हो सकता है तो ऐसे ही, क्या कोई actor बगेर acting school जाए, acting सीख सकता है बिल्कुल नहीं, सीखना बहुत ज़रूरी है फिर भले आप joint rooms academy के video course से सीखें या फिर online live classes से सीखें या फिर Mumbai या के classroom में सीखें या फिर किसी और workshop से, theater से सीखें लेकिन सीखना बहुत ज़रूरी है लेकिन क्या कोई film देखकर भी acting सीख सकता है अगर आप में cinema की basic समझ है तो आप film देखकर भी acting सीख सकते हैं और यहीं सब बताऊंगा आज के, पूरे की पूरे video में तो इसको अंतक देखीगा ताकि आज से आपकी exercises और practice शुरू हो जाएं घर में ही बगेर कोई खर्च किये हुए यहाँ पर मैं एक बात clear करना चाहता हूँ कि film देखकर acting सीखने के लिए आप में acting की basic समझ होनी चाहिए और अगर आपके पास वो basic समझ भी नहीं है तो video के end में मैं बताऊँगा कि कैसे वो समझ लाई जा सकती है उसका जो solution है भो भी मैं बता दूना अब कैसे करें step 1 शुरुवाद ये करें कि आप IMDB से best rating वाली कोई film देख सकते हैं या फिर कोई आपकी favorite film है वो देख सकते हैं या किसी भी एक बहतरी नकडाकार की film को ले लिजे और उसको देखना शुरू कीजे जब भी आप film देखें पूरी film देखें पूरी film की कहानी को समझें उनके किरदारों को समझें और जो भी scene आपको बहुत अच्छा लगा है उसको नोट कर लें उसकी timeline को नोट कर लें कि इतने minute पे ये scene आया था ये काम है आपका पहला अब आते हैं step number two पे अब आपने पूरी film देख लिए अब उस scene को देखी जो आपने mark किया हुआ scene को देखते वक्त ये notice कीजे कि आपको ये scene क्यों पसंद आया आपको उस फला एक्टर की acting में कौन सी खास बात ऐसी लगी जिसने आपको अटेट किया जिससे कि आप उससे emotionally attach हो गए आपको बहुत अच्छे से समझ ना होगए कि उसकी कौन सी अदा कैसे बोलने का अंदाज उसके body gesture या उसके body के movements कैसे हैं इन पर धियान दीजी दूसरा दीखिए उनकी eyes में emotions के expression कैसे हैं मैं हमेशा eyes में अपनी जो acting classes भी होती है सबसे ज़्यादा focus students का करवाता हूँ कि आखों से express होना चाहिए ये बहुत जरूरी है cinematic acting के लिए camera acting के लिए तीसरा आपको ये देखना है कि आपका जो उच्चारण है या जो बोलने का तरीका था उनका वो कैसे था वो लहजा कैसे था उसको notice करना है और fourth ये देखना है कि उसमें पूरी की पूरी energy कैसे थी क्योंकि हर emotion में energy बदल जाती है महलो एक romantic scene है तो उसमें energy अलगगी अलगगी कोई comedy scene है उसमें energy बिरकुल अलगगए तो आपको माह करना है कि उसमें उस actor की energy कैसी थी तो जबभी scene देखेंके आप में इन चारों चीज़ों को माह करना है मैं आपको एक्जाम्पल के लिए जो नवादुदिन सिद्धिकी की फिर्मती लंच वाग उसका एक सीन दिखाता हूं ताकि आप बहुत अच्छे से पैटिकली समझ पाएं कि आपको किस तरह से फिल्म देखनी है इनके तरफ से पूरी की पूरी फॉर्ज आएगी आपने देखा इसी अब इस सीन से एक्टिंग को समझने के लिए या आपको नवाज और इर्फान का करेक्टर समझना होगा फिल्म की कहानी समझनी होगी और सीन की सिचुएशन भी समझनी होगी हो सकता है बहुत से लोगों ने ये फिल्म ना देखी हो तो उन्हें इस सीन का प्रमाइस समझा देते हैं इस फिल्म में इर्फान और नवास के करेक्टर लोनली मैन के हैं यानि कि वो दोनों ही अकेले हैं इस सीन में नवास इर्फान खान को अपनी शादी के लिए इन्वाइट करता है क्योंकि नवास की शादी में उसकी फैमिली से कोई नहीं आ रहा है अब इस सीन में एक आम आदमी की बेबसी और एक अकेला पना आपको नजर आ रहा होगा इसमें गौर करने वाली बात ये है कि इस सीन में नवास की बॉड़ी लेंगविज और लिस्निंग के तरीके को देखिए नवास बात करते हुए ज़्यादतर टाइम अपने खाने की प्लेट को देख रहे हैं क्योंकि वो नर्वस है अपनी फीलिंग और परसनल बातें किसी अंजान से इनसान के साथ शेयर कर रहे हैं और साथी नवास के बॉलने का तरीका आवास और उचारण पर भी ध्यान दीजी तो इस छोटे से सीन में आपने चारों चीज़ों को देखा मतलब कि बोलने का तरीका, उनका उचारण कैसा था, उनका body gesture कैसा था, energy कैसी थी, ये सारी चीजों को आपको notice करना है, इसके बाद आता है step 3, इसमें आपको क्या करना है, वही scene देखना है, लेकिन इस बार आपको sound को off कर देना है, sound off करके पूरे के पूरे scene को देखना है, और dialogue को अपने याद कर लेना, इतना है step number 3, फिर्म देखें और acting सीखें, मैं step number 4 ये है, कि अब जब आपको पूरी तरह से लग जाए, कि आप उसके emotions को, उस scene के emotions को, character को feel कर पा रहे हैं, तो शीशे के सामने खड़े हो जाईए, और उसको perform कीजिए, लेकिन एक बाद का आपको copy नहीं करना है, आपको अपने original expression रखने हैं, जो भी आप emotion feel करना है, अब शीशे के सामने खड़े होने के बार, आप पूरे act को करिए, और ये देखें कि आप feel कर पा रहे हैं, कि नहीं कर पा रहे हैं, देखें इसमें एक फाइदा है, और एक challenge है, फाइदा ये है कि आपको पूरी तरह से समझने का मौका मिलना है, उसकी acting को देख कर कि हाँ, मुझे कैसा feel करना है, लेकिन challenge ये है, कि अगर आपने उसको mimic किया, या copy करने की कोशिश की, आपके internal emotions नहीं आएंगे, और वो expressions पे नहीं लिखेगा, इसलिए please इस बात का ध्यान रखें कि आप उस scene की गह सामने जब हम acting करते हैं, खास और से नए actor, तो हम देखने लग जाते हैं कि यार मेरी आखे कैसी लग रही है, मेरी smile अच्छी नहीं है, मेरा चेहरा ऐसा है, इसमें ये problem है, मैं शायद अच्छा नहीं लग रहा हूँ, इन चीजों पर ध्यान चला जाता है, please वहाँ पर ध्य emotions को express करने पर ध्यान दीजिएगा, इसी तरह से आप किसी भी film का कोई भी scene ले सकते हैं और इसको इस तरह से practice कर सकते हैं, एक बार ज़रू clear करूँगा क्योंकि यहाँ जब camera acting class हम करते हैं, तब इस तरह की मैं exercises कराता हूँ, तो उन actors को क्या होता है, camera के सामने confidence होता है, तो इस से आपका camera के सामने का confidence तो दूर नहीं होगा, लेकिन कुछ ना करने से कुछ करना बहतर होता है, तो आपके अंदर acting को लेकर एक confidence आता जाएगा, और आप अलग-अलग characters को जब करेंगे, तो धीरी-धीरे आपकी जो जिजखत है, वो भी दूर होती चली जाएगी, तो इसको daily practice करें, कोई भी एक scene लेले, एक character लेले और उसको practice करें, अपने अंदाज में इस बात का आपको ध्यान रखना है, और अगर आपको acting का एक basic craft पता है, तो आपके लिए बहुत easy हो जागा, मुझे लगता है, अगर आप ऐसा चाहते हैं कि भई, मैं कम खर्च में बहु acting सही कर पा रहें कि ने कर पा रहें, इसका solution भी joint firm से निकाला हुआ है, joint firm ने एक ऐसा eco friendly system बनाया है, कि आप video course से जब सीखते हैं, practice करते हैं, उसके बाद आप अपना जो एक video बनाते हैं, उसको send करते हैं team को, और उसके उपर मैं feedback देता हूँ, तो ये continuous process है, इसमें कोई दि आपको कैसे लगते हैं, अगर चैनल से पहली बार जुने हैं, तो 2000 से भी ज्यादा वीडियो हैं, आपको Bollywood में कामियाब बनाने के लिए, joint firm में और भी बहुत सारे वीडियो अवेलेबल हैं, जिनसे की आपको proper professional guidance मिलेगी, भली आप actor बनना चाहते हूँ, writer बनना चाहते ह हूँ, singer बनना चाहते हूँ, आपको हर तरह कि इस पर वीडियो मिलेंगे, भली वो fake auditions पे हूँ, कि audition कैसे देने चाहिए, इस पर भी detail वीडियो अवेलेबल हैं, वीडियो को हर बार आकर प्यार से देखने के लिए, और लोगों के साथ share करने के लिए बहुत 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 हूँ